दोस्तो पान के पत्पे का इस्तमाल पूजा से लेकर खाने तक में किया जाता है पर ये पान सिर्फ स्वाध ही नहीं लेता बल्कि इसके अने को स्वास लाब भी होती है तो आईए जान पे हैं क्या है इसके फायदे पान में 10 ग्राम कपूर को लेकर दिन में 3-4 बार चबाने से पाईडिया दूर हो जाता है पर ध्यान रहे पान की पीक पेट में नहीं जाने चाहिए खासी आने पर पान में अजवाइन डाल कर चबाने से लाब होता है किड्नी खराब गुने पर पान का सेवन करना लापकारी होता है इस दोरान तेज मसाले शराब यो मान्जाहर से परहिज करना चाहिए चोट पर पान को गर्ण करके परत परत करके चोट वाली जगर पर बांद देना चाहिए इससे दर्ण में आराम मिलता है जले पर पान लगाने से भी फायदा मिलता है जल जाने पर पान को हलका गर्ण करके लगाने से दर्द कम होता है मुग के च्छालों के लिए पान बहुत फायदेमंद होता है चाले पढ़ने पर पान के रसमे देशी घी मिला कर चाले पर लगाने से लाब मिलता है माधे पर पान के पत्ते का लेप लगाने से सिर्दर दूर हो जाता है अगर आप धुम्र पान छोड़ना चाहते हैं तो पान के ताजा पत्ते चबाएं इससे आपको धुम्य पान छोड़ने में मदद मिलेगी कमर दज से रहत पाने के लिए उस पर पान के पत्तों से मसाज करें आपको लाब होगा पान के पत्ते चबाने से डायवितीस को नियंत रिस्ट किया जा सकता है लेकिन साथ ही ये भी ध्यान रखें कि अत्यधीक पान का सेवन स्वास्त के लिए लाब दायक नहीं होता है इसलिए जादा पान का पर योग महीं करना चाहिए इसी तरह और भी हेल्दी और ब्यूटी टिप्स के लिए सब्सक्राइब करें